दोस्तों, मैं Saurabh Malik आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Mix GK की वीडियो में आज हम देखने वाले हैं टॉप 31 GK के ऐसे क्वेश्चन आंसर्स जो कि दोस्तों परीक्षाओं में रिपीट होते हैं, बार-बार पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो को बड़े ध्यान से पूरा एंड तक देखना। 31 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर आप लोग सही कर पाते हैं, अपना स्कोर जरूर बताइएगा। ये वीडियो सभी परीक्षाओं के लिए है और ये वीडियो दोस्तों रेगुलर आती है Only Top Study चैनल पर रात में 9 बजे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, काजरी नृत्य भारत के किस राज्य का लोकप्रिय लोक नृत्य है? तो इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से बताइए मेरे प्यारे दोस्तों। इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? I hope कि आप सभी ने आंसर कर दिया होगा, उत्तर प्रदेश में दोस्तों, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है, ठीक है। इसके लिए मैं आपको कुछ सेकंड का समय भी दूंगा। दूसरा क्वेश्चन है, शिक्षा का अधिकार भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से संबंधित है? दोस्तों, शिक्षा का अधिकार भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो राइट आंसर इज अनुच्छेद 21 ए से, यानी कि ऑप्शन दोस्तों डी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए तीसरा क्वेश्चन आता है, लक्षद्वीप में कुल कितने द्वीप हैं? दोस्तों लक्षद्वीप में कितने द्वीप हैं? तो राइट आंसर इज 36, यानी कि सी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा चैनल अंडमान द्वीप और निकोबार द्वीप को एक दूसरे से अलग करता है? दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए। इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा 10 डिग्री चैनल, यानी कि दोस्तों बी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5 आता है, गोविंद बल्लभ पंत सागर खालिस्तान में स्थित एक मानव निर्मित जलाशय है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा। दोस्तों गोविंद, अ, बल्लभ पंत सागर उत्तर प्रदेश में स्थित एक मानव निर्मित जलाशय है, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा भाई, ठीक है। और देखिए, अगर आप लोग दोस्तों किसी भी वीडियो का जो भी Only Top Study ऐप पर, अ, सॉरी, अ, यूट्यूब चैनल पर आती है, उसका PDF Download करना चाहते हैं या फिर PDF से पढ़ना चाहते हैं, तो Only Top Study ऐप को अभी डाउनलोड कर लेना। और डाउनलोड करते ही दोस्तों 5 स्टार की रेटिंग भी आप कर देंगे तो ये PDF आपको फ्री में मिल जाएगी। और मिलेगी कहाँ से? यूट्यूब फ्री PDF वाले सेक्शन में जा करके। दोस्तों जो हमारी पेड PDF है, जिसको हमने बहुत ही अच्छे तरीके से हर एक क्वेश्चन को और दोस्तों हर एक सब्जेक्ट को कवर किया है इस PDF में, ये मात्र 150 रुपीज़ में आप परचेज कर सकते हैं हमारी वेबसाइट और व्हाट्सअप नंबर से। व्हाट्सअप नंबर पे लिंक लेने के लिए मैसेज करिएगा या फिर डायरेक्टली लिंक से परचेज कर सकते हैं। लिंक का लिंक मैंने, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, बकरवाल जनजाति भारत के किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में पाई जाती है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों, जल्दी से आंसर बताइए। जम्मू कश्मीर में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, नवंबर 2022 में गांधी मंडेला पुरस्कार से किसे सम्मानित किया है? दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? दलाई लामा, यानी कि दोस्तों बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में आपको बक्सा किला मिलेगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? तो ये किला दोस्तों मिलेगा पश्चिम बंगाल में। आई होप कि आप सबने भी यही आंसर लगाया होगा। तो राइट आंसर इज सी. दोस्तों अगला क्वेश्चन है, अफगानिस्तान देश की संसद का नाम क्या है? दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, सोर यहां पर दोस्तों राइट आंसर रहेगा, यानी कि D is the right answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, हर्यक वंश का संस्थापक कौन है? दोस्तों हर्यक वंश का संस्थापक कौन है? तो राइट आंसर इज बिंबिसार, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है कि संशोधन अधिनियम द्वारा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटा दिया गया। दोस्तों राइट आंसर रहेगा चवालीसवें संविधान संशोधन के तहत, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा। अब ये किस वर्ष में हुआ था दोस्तों, कई बार बता चुका हूं, इसका आंसर आप लोग बताएंगे। ठीक है, किस वर्ष में चवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था। सेशन अच्छा लगता है तो लाइक भी कर दिया करें, ठीक है भाई, अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में शेयर कर दिया करें, क्योंकि ये वाली जो वीडियो हमारी रात में 9 बजे Only Top Study चैनल पर हर रोज आती है। बारहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन खालिस्तान में स्थित है। दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? लुसाने स्विट्जरलैंड में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, तीजन बाई का संबंध किस नृत्य शैली से है? दोस्तों तीजन बाई का संबंध किस नृत्य शैली से है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? पानवानी से, यानी कि सी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, भारतीय निर्यात आयात बैंक, जिसको एग्जिम बैंक भी बोला जाता है दोस्तों, की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा 1982 में, यानी कि ऑप्शन दोस्तों ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बेकाल झील किस देश में स्थित है? दोस्तों बेकाल झील किस देश में स्थित है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल दोस्तों रूस में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रानी की वाव खालिस्तान रा, राज्य में स्थित है, एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक स्मारक है। तो रानी की वाव दोस्तों कहां पर है?
जल्दी से आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। और इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों गुजरात में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, भारत के संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य निर्धारित हैं? दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? मौलिक कर्तव्य कितने हमारे? देखिए फंडामेंटल राइट्स, ठीक है, मूल अधिकार कितने हैं? छह हैं। और मौलिक कर्तव्य है दोस्तों ग्यारह, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? तो यहां पर दोस्तों सारे ऑप्शंस ठीक है, ठीक है, बट जो डी वाला ऑप्शन है पंबन द्वीप, ये केरल में नहीं है, ये तमिलनाडु में है, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, किस देश ने आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2022 जीता? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? इंग्लैंड ने, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, पटाचित्र कला रूप हिंदू पौराणिक कथाओं में किस भगवान को समर्पित है? दोस्तों ये है भगवान जगन्नाथ को समर्पित, यानी कि राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, अंबुबासी महोत्सव भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? असम से दोस्तों, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, पंथी नृत्य किस राज्य का सबसे लोकप्रिय लोक नृत्य है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा छत्तीसगढ़, यानी कि बी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, माउंट हैरियट राष्ट्रीय उद्यान किस स्थान पर स्थित है? दोस्तों माउंट हैरियट राष्ट्रीय उद्यान किस स्थान पर स्थित है? तो राइट आंसर रहेगा अंडमान व निकोबार द्वीप समूह, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर 23 का सही उत्तर। अगला क्वेश्चन है, भारत की खोज किसने की? देखिए भारत तो देखिए दोस्तों पहले से ही था, ठीक है, खोज किसी ने नहीं की है, बट अगर दुनिया में देखा जाए कि भाई भारत का नाम किसने एक दूसरे से परिचित कराया, कौन पहले हमारे देश में आया था, तो वो था दोस्तों वास्को डी गामा। कोई बाहर का व्यक्ति अपने देश में आया और फिर बाहर जाके उसने बताया कि भारत देश इस धरती पर कहाँ पर है। भारत तो दोस्तों लाखों करोड़ों साल पहले से, मतलब जब से धरती है भारत तब से है। तो इसमें कोई बच्चा गलत कमेंट मत करना, क्योंकि मैं जानता हूँ कुछ बच्चों को जो मतलब ऐसे ही कमेंट करने के लिए घूमते हैं कि भारत की खोज कौन कर सकता है, ये कर सकता है, वो मुझे भी पता है। मेरे से बड़ा देशभक्त आप में से शायद होंगे, तो मेरे से ज़्यादा मैं नहीं मानता हूँ किसी को होगा, ठीक है। तो देशभक्ति का कोई प्रूफ नहीं देने की जरूरत होती है यहाँ पे। पच्चीसवां क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत किस वर्ष हुई?
अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत मेरे प्यारे दोस्तों 1961 में हुई, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, सवांग किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? तो जल्दी से आंसर बताइएगा दोस्तों। ये नृत्य है दोस्तों हरियाणा का, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। देखिए, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका फैसला कौन करता है? कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका फैसला मेरे प्यारे दोस्तों कौन करता है? लोकसभा, लोकसभा अध्यक्ष करता है, यानी कि दोस्तों बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत की मानक समय रेखा कौन सी है? भारत की मानक समय रेखा मेरे प्यारे दोस्तों कौन सी है? 82.5 डिग्री पूर्वी देशांतर, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारत में वर्तमान में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? भारत में वर्तमान में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? तो राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? तो बिल्कुल सही दोस्तों, वर्तमान में 25 है, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो राइट आंसर क्या रहेगा? तो बिल्कुल सही उत्तर है विनोबा भावे, यानी कि ऑप्शन दोस्तों ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, तंबाकू पर पूर्ण प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? तो राइट आंसर दोस्तों रहेगा भूटान, यानी कि डी राइट आंसर। तो ये आपको याद रखना है। मेरे प्यारे दोस्तों, अब एक टेस्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, इसी वीडियो से है, इसका आंसर जरूर कमेंट बॉक्स में बताया करें। हर्यक वंश का संस्थापक कौन है? जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताएगा। और 31 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर आप लोगों ने सही किए हैं ये भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। और दोस्तों अगर आप लोगों को PDF से पढ़ना है तो Only Top Study ऐप को तुरंत डाउनलोड करिए, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और 5 स्टार की रेटिंग करने के बाद में आपको ये सारी PDF दोस्तों फ्री में मिल जाती है यूट्यूब फ्री PDF वाले सेक्शन में। करंट अफेयर वाले सेक्शन में दोस्तों डेली करंट अफेयर मिलती है और भी बहुत सारी चीज़ें आपको ऐप से मिल जाती है। और जो हमारी मास्टर PDF है दोस्तों 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की, अब बहुत सारे एग्जाम है जिनको आप इस PDF से पढ़ के दोस्तों क्रैक कर सकते हैं, जैसे SSC CGL है, CHSL है, MTS का एग्जाम है, रेलवे के लिए अगर आप तैयारी करें तब भी आप इस PDF को ज्वाइन कर सकते हैं। इस PDF में आपको क्या-क्या मिलता है, टीचिंग के एग्जाम के लिए भी दोस्तों बहुत ज़बरदस्त PDF है। History, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK, इसमें सब कुछ आपको मिल जाता है। इसको डायरेक्टली आप हमारी वेबसाइट, व्हाट्सअप नंबर या फिर नी-, दिए गए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक से परचेज कर सकते हैं। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर करिए, खुद भी करिए, अपने भाई बहन दोस्तों को भी बताइएगा और वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, bye bye और टेक केयर, ख्याल रखिए अपना।